हेलो गाइस, राधे राधे। कैसे हो आप? I hope आप सब ठीक होंगे। गाइस, मैं आज इतना आसान तरीका इस वीडियो में ड्रेस बनाना बताऊंगी। मैंने बहुत ही इजी तरीके से पूरे वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बाय नाप लेकर ये ड्रेस बनाया है। और ये हमारी प्यारी सी pagri, तो ये ड्रेस हम दो नंबर के कान्हा जी को पहनाएंगे। तो ये ड्रेस हम वन और टू को आसानी से पहना सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं होती है गाइस। और बनाना बहुत ही इजी तरीका मैंने वीडियो में बताया है। तो कुछ इस तरह से हमें पहले चोली पहना देना है, तो साथ में अंडरवेल भी बन जाता है। आप चाहो तो ऐसे ही भी पहना सकते हैं नाइट ड्रेस में। तो देखिए पूरी फिनिशिंग के साथ बाल गोपाल जी कितने प्यारे लग रहे गाइस। तो आप इस तरह से भी पहना सकते हैं। अब हम पहनाएंगे घेरा। तो कुछ इस तरह से पीछे हमें नॉट लगा देना है गाइस। मैंने और भी बहुत सारे Laddu Gopal ji के ड्रेस के और ज्वेलरी के वीडियोस बनाए, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरी चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या तो चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी, आप वहीं से भी देख सकते हैं। तो देखिए गाइस कैसे लग रहे हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ज़्यादा पसंद आया हो तो अपने मित्रों में वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिप ली है, उसमें मैंने प्लेट्स लगा के रिबन को अटैच कर दिया है और एक लेस का भी यूज़ किया है। और यहाँ पे मैंने pagri का बेस भी बना दिया है गाइस। बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको पूरे वीडियो में बता दूंगी। तो इसकी लंबाई मैंने थर्टी फोर इंचेस ली है और चौड़ाई इसकी साढ़े तीन इंचेस ली है। कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से घेरा बना सकते हैं। एक साइड मैंने टीच कर लिया है और दूसरी साइड हम टीच कर लेंगे। बहुत ही इजी तरीके से आपको ये ड्रेस बनाना बताऊंगी। तो चलिए पहले प्लेट्स ले लेते हैं। तो कुछ इस तरह से हमें डेढ़ डेढ़ इंच के प्लेट्स लेने हैं। प्लेट्स हमें नज़दीक नज़दीक रखने हैं और बाल गोपाल जी के कमर के हिसाब से लेने हैं। कपड़ा हमारा टेढ़ा मेढ़ा ना हो जाए वो भी हमें ध्यान में रखना है। और आसानी से हम ये प्लेट्स बना सकते हैं। तो देखिए गाइस कुछ इस तरह से हमें पूरी स्ट्रिप के प्लेट्स लेने हैं।
तो देखिए ये हमारी प्लेट्स हो गई है। अच्छी तरह से सेट करना है, फिर हमें प्लेट्स बनाने हैं। देखिए ये ब्रॉकेट का कपड़ा है तो धागा धागा हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने कमर की फाइव इंचेस रखी है। जो धागा धागा कपड़ा हो गया उसको हम कट कर लेंगे। और यहाँ पे नेफा हम कॉटन के कपड़े से बनाएंगे गाइस। तो इसका इस तरह से डबल फोल्ड करना है और यहाँ पे हमें किनारी पर रखना है और फिर टिच कर लेना है। बहुत ही इजी तरीका है नेफा बनाने का। नेफा बनाने से ड्रेस की फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है गाइस। तो देखिए गाइस, अब हम इस तरह से बीच में डोरी डालेंगे। ये डोरी बाजार में कम खर्च में आसानी से मिल जाती है। तो कुछ इस तरह से हमें सेट करके टीच करना है। ध्यान में रखना है कि हमें डोरी के ऊपर टीच नहीं करनी है। तो देखिए हमारा प्यारा सा घेरा बन के रेडी है। और मैंने एक स्ट्रिप ली है, मैंने पूरा इसमें रिबन प्लेट्स बनाकर लगा दी है और इसकी लंबाई फाइव इंचेस है। तो कुछ इस तरह से हमें मोड़ना है। समझ में ना आए एक उंगली से तो आप बाल गोपाल जी का इस तरह से सिर का नाप ले लीजिए और फिर टीच कीजिए। अगर आपसे टीच नहीं होती है तो आप यहाँ पे सुई और धागे की मदद से नॉट भी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टीच कर लूँगी। तो देखिए हमारी टीच भी हो गई है और हमारी pagri भी बनके रेडी है। तो गाइस इतना इजी तरीके से मैंने ये चोली भी बनाकर रखी है। तो ये हमारा प्यारा सा ड्रेस बनके रेडी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। राधे राधे।